चीन में एक निजी कंपनी के संयंत्र में सोमवार रात भीषण आग लगने से 38 लोगों की मौत हो गई, जबकि दो लोग लापता बताए जा रहे हैं। स्थानीय अधिकारियों ने मंगलवार को इसकी जानकारी देते हुए बताया कि शहर के बेनफेंग जिले में स्थित कंपनी के संयंत्र में सोमवार शाम अचानक आग लग गई। सूचना मिलते ही दमकल की गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। जांच एजेंसियों के मुताबिक इस घटना के पीछे साजिश का शक जताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस ने कुछ संदिग्धों को हिरासत में लिया है। हालांकि उनके बारे में जानकारी सार्वजनिक नहीं की गई है। हादसे में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया।